नमस्कार प्यारे साथियों, Sansarpur के यूट्यूब चैनल में और आपका स्वागत है। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा 12 की गणित अभ्यास 3.1 के क्वेश्चन नंबर 6 से क्वेश्चन नंबर 10 तक। ठीक है, पिछली क्लास में हमने 1 से 5 तक के क्वेश्चन कवर कर लिए थे। अगर आपने उस क्लास को नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। और आपसे एक बात और कहनी थी कि आपकी जो पिछली क्लास हुई थी वो एक हफ्ते पहले हुई थी, ठीक है, और एक हफ्ते के अंतराल में कुछ कारण की वजह से आपकी क्लास हम नहीं ले पाए, इसके लिए सॉरी। ठीक है, और आज की क्लास बेहतरीन तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर छः में क्या कहा गया है। आपके क्वेश्चन नंबर छः है वो तीन पार्ट में डिवाइड है, पहला, दूसरा और तीसरा। ठीक है, इसमें कहा गया निम्नलिखित समीकरण के एक्स, वाई तथा जेड का मान ज्ञात कीजिए। अब एक्स, वाई, जेड का मान कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पर देखिए बराबर आव्यूह लिखे गए हैं, यानी कि यहाँ पर एक आव्यूह बराबर में, फिर इसी तरह यहाँ पर आव्यूह बराबर में आव्यूह, इस तरह से बराबर आव्यूह है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये ये आव्यूह तब बराबर होंगे जब समान कोटि के होंगे। ठीक है, कौन से? समान कोटि के आव्यूह। देखिए समझिए, समान कोटि, समान कोटि, समान कोटि वाले जो आव्यूह होते हैं उनके अवयव भी संगत अवयव के बराबर होते हैं। जैसे समझिए, जैसे मान लीजिए एक ये आव्यूह है, ये है ए बी सी डी, ये कौन सा आव्यूह है? ये दो बाई दो वाला आव्यूह है, यानी पंक्ति भी दो है और कॉलम भी दो है। ठीक है, इसी प्रकार से दूसरा है कि कोई और आव्यूह ले लेते हैं, एक दो तीन चार, ये भी कौन सा आव्यूह है? दो बाई दो वाला आव्यूह है, यानी दो पंक्ति और दो कॉलम। और ऐसे आव्यूह आपस में समान होते हैं। ठीक है, समान होने के साथ साथ इसके संगत अवयव भी समान होते हैं। संगत मतलब ये वाला अवयव इस अवयव के बराबर हो जाएगा, ठीक है, ये अवयव इस अवयव के बराबर होगा। इसी प्रकार से ये अवयव आपस में क्या हो जाते हैं? बराबर। ये हो गए समान कोटि, यानी दो बाई दो वाले। ऐसे भी हो सकते हैं तीन बाई तीन वाले, A B C D E F G H I और बराबर हो सकता है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। ये तीन बाई तीन वाले अवयव हैं, और आप भी सॉरी तीन बाई तीन वाले हैं, ठीक है, यानी इनके संगत अवयव आपस में बराबर होंगे, ठीक है। अब समझिए, इसको रब कर दें क्या, अब आप समझ गए होंगे समान कोटि अवयव कौन होते हैं, ठीक है। तो ये समान कोटि अवयव हैं और जो लिखे गए हैं, जो दिए गए हैं, उनको भी आपको पहले देखना है कि ये समान कोटि अवयव हैं या नहीं है, ठीक है। अगर समान कोटि अवयव नहीं है तो उन्हें हम बराबर संगत अवयव के बराबर नहीं दिखा सकते, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला नंबर सॉल्व करेंगे। पहला नंबर क्या लिखा गया है, चार तीन एक्स पाँच और बराबर में दिया गया है वाई जेड एक पाँच। अब इनको देखना है कि समान कोटि वाले हैं, बिल्कुल दिख रहे हैं कि समान कोटि वाले हैं, यानी दो बाई दो वाला ये भी है और दो बाई दो वाला ये भी है। इसका मतलब ये इसके बराबर हो जाएगा, यानी कि y बराबर आपका निकल आएगा चार, x एक के बराबर हो जाएगा, x बराबर कितना आ जाएगा एक, और पाँच पाँच के बराबर, और ये z तीन के बराबर, यानी z बराबर कितना हो जाएगा तीन। ये तो बिल्कुल आसान सा था, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा नंबर, x प्लस वाई किसके बराबर हो जाएगा, x प्लस वाई छः के बराबर, यानी x प्लस वाई बराबर छः, इसको मानेंगे समीकरण एक, ठीक है। ये दूसरा क्वेश्चन हम हल कर रहे हैं, कौन सा, दूसरा नंबर। और उसके बाद ये हो जाएगा x y बराबर हो जाएगा आठ, ये तो हो गया आपका समीकरण दो, जबकि ये वाला इसके बराबर होगा पाँच के, यानी कि इसे हम लिख सकते हैं क्या, इसको हम लिख सकते हैं पाँच प्लस जेड बराबर पाँच, पाँच से पाँच आपका कट जाएगा, जेड बराबर कितना आ गया जीरो, जेड बराबर जीरो आ गया। तो अब हम क्या करेंगे कि समीकरण एक और दो को हल करेंगे। आप चाहें तो इसको समीकरण तीन मान सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है, इसको आप समीकरण तीन मान सकते थे। तो लिखेंगे समीकरण एक, क्या करेंगे, समीकरण एक से हम x की वैल्यू समीकरण दो में रखेंगे। यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक से x का मान समीकरण दो में रखने पर रखने पर, ठीक है, कहां पर रखेंगे, x का मान यहां पर रखेंगे और समीकरण एक से x का मान निकलेगा क्या, निकलेगा या यहाँ पर आप देख सकते हैं कि x का मान निकल के आएगा छः माइनस वाई, ये मान निकल के आएगा, उठाकर x की जगह पर रख देना है, ठीक है। तो रखेंगे छः माइनस वाई, वाई बराबर आठ। अब y का अंदर गुणा करा लेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करेंगे गुणा करना। ये हो जाएगा छः वाई माइनस वाई स्क्वायर बराबर में आपका आठ है। तो पहले आपका क्या होना चाहिए, माइनस का वाई स्क्वायर होना चाहिए, फिर प्लस का छः वाई और ये प्लस से माइनस में आ जाएगा आठ बराबर जीरो। अब इसको द्विघात समीकरण बनाना है, इसके लिए ये आपका पहला वाला जो है ना व्यंजक, ये धनात्मक होना चाहिए। तो जैसे ये माइनस कॉमन करेंगे, माइनस कॉमन करेंगे तो अंदर के सारे निशान बदल जाएंगे इस प्रकार से, यानी यहां से हमें फ्रेश समीकरण मिलेगा वाई स्क्वायर माइनस छः वाई प्लस आठ बराबर जीरो। ये बन गया आपका द्विघात समीकरण। अब इस द्विघात समीकरण को सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए शुरू करेंगे। देखिए जोड़ने पर आपका छः आ जाए और गुणा कर दे तो आठ आ जाए, ऐसी कौन सी संख्या है, यहीं पर सॉल्व कर लें क्या, चलिए यहीं पर सॉल्व कर लेते हैं। वाई स्क्वायर माइनस छः, चार और दो जोड़ेंगे तो छः आएगा और चार का दो में गुणा कर देंगे तो आठ आ जाएगा, ठीक है। अब आगे वाई स्क्वायर माइनस का अंदर गुणा करेंगे, वाई का अंदर गुणा करेंगे तो हो जाएगा चार y minus two y plus आठ बराबर जीरो। यहाँ से और यहाँ से आपके कुछ कॉमन मिल रहे हैं, क्या कॉमन मिल रहे हैं, पहली बात तो y कॉमन मिल रहा तो y माइनस चार बचेगा, y माइनस चार, उसके बाद माइनस का टू कॉमन मिल रहा है तो बच जाता है y माइनस चार बराबर में आपका जीरो। अब यहाँ से आपका कॉमन है y माइनस चार और y माइनस दो बराबर जीरो। अब यहाँ से y माइनस चार भी जीरो के बराबर होगा और y माइनस दो भी जीरो के बराबर होगा, तो दोनों को हमें जीरो के बराबर दिखाना है, ठीक है। चलिए देखिए लिखेंगे यदि यदि y माइनस चार बराबर जीरो तो y बराबर कितना आ जाता है चार। यहाँ पर दो कंडीशन बनेंगी, ठीक है। और यदि y माइनस दो बराबर जीरो, तो y बराबर कितना मिल जाएगा, दो। अब इन दोनों वैल्यू को उठा उठा के हमें कहाँ पर रख देना है, समीकरण एक में रख दीजिए। Y की वैल्यू एक में रख देंगे, दो में रख देंगे, आंसर आपका सेम आएगा, ठीक है। चलिए रखेंगे। अगर y के मान यहाँ पर चार रख देते हैं, देखिए x गुणे चार बराबर में आठ है तो चार दूनी हो जाएगा आठ, यानी x बराबर आपको मिलेगा दो। और यदि y बराबर दो यहाँ पर रखेंगे, कहाँ पर y की जगह पर x गुणे दो बराबर आठ, तो दो चौको आठ, यानी x बराबर मिल जाएगा आपका चार, ठीक है। ये दो टर्म आपके चल रहे हैं और कहीं पर कोई समस्या हो तो आप लोग बच्चों पूछ सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से इन क्वेश्चनों को हमने एक और दो तो सॉल्व कर लिया, तीसरा क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से इसको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसमें सबसे अच्छा क्वेश्चन ये है, इस पर क्या लगाइए, स्टार लगाइए, बढ़िया बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे तीसरा नंबर छठवें क्वेश्चन का। तो चलिए इसको मेट देते हैं, ठीक है, इसको रब कर देते हैं क्योंकि इन क्वेश्चनों को अब आपने लगा लिया, इन क्वेश्चन की भी जरूरत नहीं है, तो इनको भी रब कर देते हैं। तीसरे क्वेश्चन को सीधे हम लोग सॉल्व करेंगे और कहीं पर कोई डाउट हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर पूछा कीजिए, ठीक है। आप लोग ना तो कमेंट्स करते हैं ना तो अपनी राय पिन करते हैं कि आपको क्लास कैसी लगी, ये आप बहुत गलत करते हैं, ये आप मत किया कीजिए, ठीक है। आप ज़रूर हमसे कुछ ना कुछ ज़रूर पूछें, कोई नया सा क्वेश्चन हो तो नया सा क्वेश्चन आप हमारे व्हाट्सअप व्हाट्सअप नंबर पर भेज सकते हैं, ठीक है, उसको हम ज़रूर सॉल्व करवा देंगे। चलिए तीसरा नंबर देखते हैं। तीसरा नंबर देखिए x plus y plus z बराबर कितना हो जाएगा, नौ। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए क्या है, तीन पंक्तियां हैं और एक कॉलम है, तीन गुणे एक, यहाँ पर भी तीन गुणे एक चल रहा है, इसलिए बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो लिखेंगे x plus y plus z बराबर नौ, ये होगा समीकरण एक। X प्लस z बराबर हो जाएगा पाँच, ये समीकरण दो, और y प्लस z बराबर हो जाएगा सात, ये हो जाएगा समीकरण तीन। आराम से इनको हम निकालेंगे, सॉल्व करेंगे, जिस प्रकार से आप सॉल्व करना चाहे वैसे सॉल्व कीजिए। तो हम सॉल्व कर रहे हैं समीकरण एक व समीकरण समीकरण दो से, समीकरण एक व समीकरण दो को हल करने पर, हल करने पर क्या हल करेंगे, ये आपका समीकरण एक तो है ही, x प्लस जेड की जगह पर, इस x प्लस जेड की जगह पर क्या रख देंगे, पाँच रख देंगे, यानी पाँच प्लस वाई बराबर हो जाएगा नौ। और यहाँ से y की वैल्यू क्या निकल के आएगी, y की वैल्यू निकल के आएगी नौ माइनस पाँच, तो y बराबर कितना मिल गया, चार मिल गया। ठीक है, अब y की वैल्यू अगर समीकरण तीन में रख देते हैं तो z की वैल्यू पता चल जाती है। तो लिखेंगे y का मान, y का मान समीकरण तीन में, तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर रख दीजिए इस जगह पर, यानी चार प्लस जेड बराबर सात, तो जेड बराबर सात माइनस चार, तो जेड बराबर आ गया तीन। अब जेड की वैल्यू उठा के समीकरण दो में रख दीजिए तो x की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो लिखेंगे z बराबर तीन समीकरण दो में, समीकरण दो में रखने पर, रखेंगे समीकरण दो में तो हो जाएगा x प्लस तीन बराबर पाँच, तो x बराबर पाँच माइनस तीन, x बराबर आ गया दो। तो आपका जो x की वैल्यू आई वो आई दो, जो y की वैल्यू है वो आया चार, और जो z का मान है वो आया तीन। ये सारे के सारे मान आपके हो गए आंसर। ठीक है, बताइए कहीं पर कोई दिक्कत हो, कोई डाउट हो तो फटाफट आप लोग पूछ लीजिए, कोई समस्या हो तो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छह बेहतरीन तरीके से हम लोगों ने सॉल्व किया और सॉल्व करेंगे अब क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर सात में कहा गया समीकरण a minus b two a plus c two a minus b three c plus d बराबर है माइनस एक पाँच जीरो तेरह, यानी ये वाला आव्यूह और ये वाला आव्यूह दोनों आपस में बराबर है। ठीक है, और कहा गया से ए बी सी तथा डी के मान ज्ञात कीजिए। अगर ये दोनों आव्यूह बराबर हैं तो इसके संगत को संगत क्या बराबर होंगे, संगत अवयव भी बराबर होंगे। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले इसको देखते हैं कौन सा है, ये कौन सा आव्यूह है, ये दो बाई दो वाला आव्यूह है, क्योंकि इसमें क्या है कि दो पंक्तियां और दो कॉलम दिख रहे हैं। ठीक है, चलिए बराबर करते हैं, हल करेंगे पहले हल। तो आपका a माइनस बी बराबर होगा माइनस वन के, ए माइनस बी बराबर माइनस वन के, और उसके बाद टू ए माइनस बी बराबर होगा ज़ीरो के, तो टू ए माइनस बी बराबर होगा ज़ीरो के। ये आपका समीकरण एक हो गया, ये आपका समीकरण दो हो गया, और टू ए प्लस सी बराबर होगा पाँच के, टू ए प्लस सी बराबर हो जाएगा पाँच, ये आपका समीकरण तीन बन जाता है। उसके बाद three C three C plus D बराबर हो जाएगा किसके, तेरह के, और ये हो गया आपका चौथा समीकरण। तो पहले तो हम समीकरण एक और दो को आराम से अगर घटा देते हैं, आपस में दोनों को सॉल्व करेंगे कि प्लस आए तो माइनस हो जाएगा, माइनस हो तो प्लस हो जाएगा, और ये आपका माइनस हो जाएगा, बी से बी आपका कट गया, ठीक है। तो बचा क्या, टू ए से ए घटेगा माइनस का ए बराबर माइनस का वन, माइनस से माइनस कटेगा, तो यहाँ से ए बराबर एक बिल्कुल फ्रेश निकल आया। अब ए की वैल्यू को उठा के समीकरण तीन में रखते हैं, सी का मान निकल आएगा, ठीक है। और अगर ए की वैल्यू हम समीकरण दो में रख दे तो बी का भी मान निकल जाएगा। तो पहले हम बी का मान निकाल लेते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे ए बराबर एक, समीकरण कौन सा समीकरण दो, समीकरण दो में रखने पर, रखने पर तो टू ए की जगह पर एक रखेंगे, माइनस बी बराबर जीरो, तो गुणा करेंगे दो एक अन्नम दो माइनस बी बराबर जीरो, तो माइनस बी बराबर माइनस का टू, माइनस से माइनस कटेगा, तो बी बराबर आ जाता है आपका दो, ठीक है। अब आगे करेंगे क्या, ए का मान, ए का मान समीकरण तीन में रखने पर, तीन में रखने पर, चलिए समीकरण तीन में रख देते हैं, तो हो जाएगा टू, ए की वैल्यू एक है और प्लस सी बराबर पाँच, तो इसका आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, टू वन जा टू हो जाएगा, प्लस सी बराबर पाँच, तो सी बराबर हो जाएगा पाँच माइनस दो, तो सी बराबर कितना आ जाएगा तीन। अब सी की वैल्यू अगर उठाकर हम समीकरण चार में रख देते हैं, ठीक है, तो रखेंगे समीकरण चार में, तो लिखेंगे सी बराबर तीन, समीकरण चार में रखने पर, समीकरण चार में रखने पर रख देते हैं तो आ जाएगा तीन गुणे तीन प्लस डी बराबर तेरह, तो तीन त्रिक नौ प्लस डी बराबर हो जाएगा तेरह, तो डी बराबर तेरह, ये आपका प्लस से माइनस में आएगा तो हो जाएगा डी बराबर चार। तो क्या क्या निकले, ए के मान, बी का मान, सी का मान और डी का मान। देखते हैं क्या निकला है। तो देखिए ए का मान तो पहले ही निकल आया एक, बिल्कुल फ्रेश फ्रेश वैल्यू। बी की वैल्यू क्या निकल के आई, दो निकल के आई। सी की वैल्यू देखिए क्या निकल के आई, तीन, और डी की वैल्यू चार, यानी पूरी सीरियल से नंबर ही निकल आए। <laughs> ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सात देखिए बेहतरीन तरीके से सॉल्व हुआ। कहीं पर कोई समस्या हो, कोई डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सात के बाद हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर आठ में कहा ए बराबर ए आई जे और यहाँ पर कोट दे दी है एम बाई एन, एक वर्ग आव्यूह है यदि। अब वर्ग आव्यूह क्या है? वर्ग आव्यूह कल की क्लास में हम लोग बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ पर बेसिक आपको चीज हम बता देते हैं कि वर्ग आव्यूह क्या है। जैसे मान लीजिए ये आपका हो गया ए बी सी डी। अब इसमें क्या है कि दो बाई दो का ये आव्यूह है, तो इसको हम बोलते हैं वर्ग आव्यूह, जिसमें दो पंक्ति दो कॉलम है। अब आपका तीन पंक्ति तीन कॉलम वाला भी है, जैसे मान लीजिए दो चार आठ छः पाँच तीन दो चार दो, ये आपका तीन बाई तीन वाला मैट्रिक्स है, आव्यूह है। इसको भी हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम क्या बोलेंगे, वर्ग आव्यूह। क्यों बोलेंगे? क्योंकि आपकी पंक्ति यानी एम, कॉलम यानी एन आपस में क्या है, बराबर है, और जिसके पंक्ति और कॉलम आपस में बराबर हो उसी को हम लोग बोलते हैं वर्ग आव्यूह। समझ गए? तो आपका ऑप्शन कौन सा हो सकता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, इसके बारे में हम कल जितने भी आव्यूह जितने प्रकार के होते हैं वो सारे के सारे आव्यूह छह सात प्रकार के हैं, उन सारे आव्यूह को हम लोग कल की क्लास में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, इसलिए कल की क्लास में आना ना भूलें। तो चलिए क्वेश्चन नंबर आठ के बाद हम लोग शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर नौ।
क्वेश्चन नंबर नौ देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर नौ में कहा गया x तथा y के प्रदत्त किन मानों के लिए अवयवों के निम्नलिखित युग्म समान है। यानी ये दोनों के दोनों अब, अब क्या है, सॉरी, ये दोनों के दोनों जो आव्यूह हैं ये क्या है, समान है, ठीक है। और समान है तो इसके संगत अवयव भी क्या होंगे, समान होंगे, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है कि ये वाला हो जाएगा इसके बराबर। तो यहाँ पर हल करेंगे, हल three x three x plus seven बराबर जीरो, तो यहाँ से आ जाएगा थ्री एक्स बराबर माइनस का सेवन, और अगर x की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस का सात बटे तीन आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा, माइनस का सात बटे तीन। ये तो आ गई x की वैल्यू। अब आगे देखते हैं, ये वाला, ये और ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे, यानी कि इसको हम समीकरण एक मान देते हैं, ठीक है। Y बराबर सॉरी पाँच बराबर क्या हो जाएगा, पाँच बराबर y माइनस दो, तो हो जाएगा पाँच ऋण से धन में आएगा, और y की वैल्यू क्या निकल के आ गई, सात। जैसे ही y की वैल्यू सात निकल के आई, आपकी हो गई बल्ले बल्ले। आपने क्या किया, ढूंढा y बराबर सात रख दिया, या इसको ना रख के y बराबर सात रख दिया, आपका काम खत्म। अब आप खुशी खुशी घर चले आए पेपर देके। आपने कहा कि हम तो इस क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट करके आए हैं, जब आपने देखा कि हमारे नंबर कम हो गए तो फिर आपको पता ही नहीं चलता कि हमने क्या गलती की। गलती आपने ये की कि इस क्वेश्चन को पूरा हल ही नहीं किया आपने। पूरा क्वेश्चन तो हल कीजिए, तब आपको इसमें कुछ ना कुछ निकल के आएगा, कुछ ना कुछ इसमें लफड़ा जरूर है, ठीक है। देखिए अब आगे देखते हैं, ये इसके बराबर हो जाएगा, यानी y प्लस वन बराबर आठ, यानी कि y बराबर आठ माइनस एक, तो y बराबर हो गया सात। कितना, सात, ठीक है, y बराबर सात आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, ये वाला इसके बराबर होगा, यानी कि टू माइनस थ्री एक्स बराबर चार, ये धन से ऋण में जाएगा, माइनस थ्री एक्स बराबर चार माइनस दो, तो माइनस थ्री एक्स बराबर दो, और x बराबर आएगा दो बटे तीन, वो भी माइनस का। अब यहाँ पर x की वैल्यू माइनस तीन बटे दो, यहाँ पर x की वैल्यू माइनस सात बटे तीन, तो ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता?
ऐसा इसलिए नहीं हो सकता है कि जब कोई भी आव्यूह अगर समान कोटि के हैं तो उसके संगत अवयव भी समान होंगे, ठीक है, यानी कि इसके वैल्यू समान होने चाहिए। जब समान नहीं है तो फिर कौन सा हो सकता है, ऐसी कंडीशन बनने पर ज्ञात करना संभव नहीं है, ये हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको करना, जल्दबाजी पेपर में नहीं करना है, आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, बेहतरीन नंबर आपके आएंगे। तो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन बच्चों हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दस, ठीक है। इसके पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रिय बच्चों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना जिससे नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात, सॉरी क्वेश्चन नंबर कौन सा, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर दस में कहा गया तीन बाई तीन कोटि के ऐसे कोटि के ऐसे अवयवों की कुल संख्या होगी जिनकी प्रत्येक प्रविष्टि जीरो या एक है। पहली बात तो आपको बता दें कि ये आव्यूह का आव्यूह का क्वेश्चन नहीं है, तो भी है कहाँ का, ये आपके इलेवेंथ का क्रमचय संचय का क्वेश्चन है। ये कहाँ का है, क्रमचय संचय का क्वेश्चन है, ठीक है। इसको कैसे किस प्रकार से सॉल्व करेंगे पहले कह के आ रहा है, पहले ये समझिए, ठीक है। ये कह रहा है कि तीन बाई तीन, तीन बाई तीन का क्या होगा, आपका आव्यूह होगा। तीन बाई तीन का आपका आव्यूह होगा जिसकी प्रविष्टि जीरो या एक है। जीरो या एक है मतलब इस जगह पर हमें जीरो भी रख सकते हैं, एक भी रख सकते हैं। यहाँ पर भी जीरो एक इस प्रकार से रख के कितने आव्यूह बनाए जा सकते हैं, इसने ये कहा है। ऐसा भी हो सकता है, इस प्रकार से भी हम इसको बना सकते हैं, जीरो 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 एक जीरो एक जीरो एक जीरो, इस प्रकार के कितने आव्यूह हम बना सकते हैं, ये इसने कहा है, ठीक है। तो आप समझिए किस प्रकार से समझेंगे आप, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। ये आपके क्या हैं, ये आपके अवयवों के रखने की जगह है, ठीक है। यहाँ पर हम जीरो भी रख सकते हैं, एक भी रख सकते हैं, जीरो भी रख सकते हैं, एक भी, जीरो एक, जीरो एक, जीरो एक, जीरो एक, जीरो एक, जीरो एक, जीरो एक। संभावनाएं दो दो बन रही हैं, ठीक है। तो हमने क्रमचय संचय में किस प्रकार से सिक्के को उछालने वाला।
किया करते हैं इस प्रकार से। देखिए संभावना कितनी है, दो, यहाँ पर संभावना दो है, गुणे यहाँ पर भी दो संभावना, गुणे यहाँ पर भी दो संभावनाएं हैं, हर जगह पर दो संभावनाएं हैं, इसलिए आपस में हम दो का मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे। ठीक है, दो का मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे इस प्रकार से। अब इसको हम लिख सकते हैं दो की पावर नौ, और जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आएगा पाँच सौ बारह, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होगा। ठीक है, इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है कि आपका पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है, कई बार पेपर में आया हुआ है, इसलिए इसको आपको ध्यान में रखना है और सीधे आंसर आपको क्या टिक कर देना, पाँच सौ बारह। समझ गया कि नहीं? ठीक है, तो आज की क्लास बच्चों यहाँ पर समाप्त करेंगे। आपको, आपको ये याद रखना है कि जो कल की क्लास है वो कल की क्लास में सारे आव्यूह के प्रकार हम लोग सीखेंगे, इसलिए कल की क्लास में आना जरूर भूले ना। ठीक है, आपको जरूर आना है। और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन अब तक पहुंचती रहे। ठीक है, तो हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद बच्चों। Bye bye, tata, see you.